4G SCHOOL के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। आठवीं जमात उर्दू बाल भारती, सबक नंबर पाँच, माँ। माँ, इस नज़म के सवाल जवाब आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अगर आपको नज़म की वीडियो दोबारा देखनी है तो हमने डिस्क्रिप्शन में ही लिंक दी है, आप वहाँ से इस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में आपको नज़म गाकर तरन्नुम से सुनाया गया है और फिर उसके अशार की तशरीह बयान की गई है और सवाल जवाब की वीडियो में हम इसके मशक़ी सवालात हल करेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। हमारे चैनल 4G SCHOOL को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करें। नज़्म नंबर पाँच, माँ अख्तर उरैनवी। सरगर्मियाँ, जान पहचान की मदद से ज़ैल का शबकी खाका मुकम्मल कीजिए। अख्तर उरैनवी के बारे में हमें यहाँ शबकी खाका मुकम्मल करना है। पैदाइश है उनकी 19 अगस्त 1910, मकाम ओरिना बिहार, मुलाजिमत पटना यूनिवर्सिटी और वफ़ात हुई है उनकी 31 मार्च सन 1977। अख्तर उरैनवी ने तबा आजमाई की है तनकीद पर, अफसाना निगारी पर, नावल निगारी पर और ड्रामा नवीसी पर। उनकी शायरी है अंजुमन आरज़ू, अफसाने, मंज़र व पस मंज़र, नावल है हसरत तामीर और तनकीद की किताब है क़द्र नज़र। ये तमाम उनकी किताबें हैं। एक जुमले में जवाब लिखो। माँ के लिए आराम जा क्या है? जवाब, बच्चे के लिए दुख उठाना माँ के लिए आराम जा है। सवाल नंबर दो, माँ किसके लिए सख्तियाँ सहती या बर्दाश्त करती है? जवाब, माँ बच्चे के लिए सख्तियाँ सहती या बर्दाश्त करती है। सवाल नंबर तीन, माँ के साये को किसके साये से तशबीह दी गई है? जवाब, माँ के साये को हुमा के साये से तशबीह दी गई है, यानी जिसके सर पर माँ का साया है वो बच्चा बहुत खुश नसीब है। सवाल नंबर चार, कौमों को रफ़तें कहाँ से मिलती है? जवाब, कौमों को रफ़तें माँ की तालीम से मिलती हैं। सवाल नंबर पाँच, माँ के आगे शायर ने किस चीज़ को हीच करार दिया है? जवाब, माँ के आगे शायर ने कौनैन की दौलतों को हीच करार दिया है, यानी कौनैन की दौलतों को उसने कमतर करार दिया है। सवाल नंबर छः, बच्चे के दूर होने पर माँ का क्या हाल होता है? जवाब, बच्चे के दूर होने पर माँ के क़ल्बो जिगर जलते हैं। सवाल नंबर सात, नज़्म में शायर ने माँ को किन लफ्ज़ों से मुखातिब किया है? जवाब, नज़्म में शायर ने माँ को बहार बेखिज़ां से मुखातिब किया है। सवाल नंबर आठ, बच्चे को तरबियत कहाँ मिलती है? जवाब, बच्चे को तरबियत माँ की आगोश में मिलती है। मुख्तसर जवाब लिखिए। पहला सवाल है, शायर ने माँ को हुमा का साया क्यों कहा है? जवाब, हुमा एक ख़याली परिंदा है। कहा जाता है कि जिस शख्स पर हुमा का साया होता है वो खुशकिस्मत होता है। माँ अपने बच्चे पर कोई मुसीबत आने नहीं देती, बच्चे को हर दुख दर्द और तकलीफ़ से महफूज रखती है। ये बच्चे की खुशकिस्मती है, इसलिए शायर ने माँ को हुमा का साया कहा है।
सवाल नंबर दो, माँ की मोहब्बत की नज़र को दुश्मन दुश्मन रंजो अलम क्यों कहा गया है? जवाब, माँ की मोहब्बत की नज़र औलाद के रंजो तरद्दुद को दूर कर देती है। औलाद कितनी ही रंजो गम में क्यों ना हो, माँ की मोहब्बत भरी नज़र उसके तमाम रंजो अलम को आनन फानन में दूर कर देती है। इसीलिए माँ की मोहब्बत को दुश्मन रंजो अलम कहा गया है। सवाल नंबर तीन, तू अगर चाहे बदल दे किस्मत नोए बशर, इस मिसरा की रोशनी में माँ की तरबियत क्यों ज़रूरी है? जवाब, औलाद की तरबियत में माँ का नहायत अहम मकाम होता है। औलाद के लिए माँ की तरबियत किसी नेमत से कम नहीं। माँ अगर बच्चे की अच्छी तरह से तरबियत करे तो बच्चा बहुत तरक्की करता है। माँ बच्चे को अपनी तरबियत के ज़रिए हौसलामंद बनाती है और उसे आगे बढ़ने की राह दिखाती है। इसलिए माँ की तरबियत इंसान की किस्मत बदल सकती है। अगला सवाल है, ज़ैल का खाका मुकम्मल कीजिए। बच्चे के लिए माँ की कुर्बानियाँ। गम खाना, सख्तियाँ सहना, नींद कुर्बान करना, जान छिड़कना। नज़्म में एक परिंदे का ज़िक्र आया है, इस परिंदे का नाम लिखिए। जवाब, नज़्म में आए हुए परिंदे का नाम हुमा है। अगला सवाल, नज़्म में ज़ेर इज़ाफ़त वाली तरकीबें लिखिए। ज़ेर इज़ाफ़त जिसमें कि ज़ेर आया है। जवाब, जाने नातवा, आबे ज़िंदगी, नूर नज़र, नज़र मोहब्बत, दुश्मन रंजो अलम, बहार बेख़िज़ा, ज़ेर क़दम, क़ल्ब शेर नर, किस्मत नुए बशर। माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, इस उन्वान पर दस सतरें लिखिए। जवाब, दुनिया के सबसे हसीन अल्फाज में से माँ ये सबसे खूबसूरत लफ्ज़ है। माँ वो अजीम हस्ती है जिसके कदमों के नीचे अल्लाह ताला ने जन्नत रखी है। इस जुमले का मतलब ये है कि जो शख्स चाहे कि उसे जन्नत मिले तो उसे चाहिए कि वो अपनी माँ का ख़ास ख्याल रखे, उसकी खिदमत करे। अल्लाह ताला ने माँ को ये आला मकाम उसकी कुर्बानियों और सख्तियों के सहने की खसूसियत के लिए उसे अता किया है। माँ अपने बच्चों की खातिर भूखी रहती है, वो उनकी तरबियत में अपनी सारी उम्र गुजार देती है। औलाद की बेहतर तरबियत करके वो उसे एक अच्छा इंसान बनाती है। माँ की इताअत करने पर इसीलिए अल्लाह ताला ने जन्नत की बशारत दी है। माँ का अजीम मर्तबा ये है कि जन्नत जैसी अजीम शान जगह को भी माँ के कदमों में बताया गया है, ताकि माँ की अज़मत व बुलंदी का इंसान अंदाज़ा लगा सके। माँ की कद्र करो, माँ की खिदमत किया करो। दर्ज ज़ैल शेर की रोशनी में माँ की तकलीफ़ों के बारे में लिखिए। किस कद्र बच्चे की खातिर सख्तियाँ सहती है तू, सख्तियों के झेलने पर भी मगन रहती है तू। जवाब, औलाद की परवरिश करना ये मामूली बात नहीं है। माँ ही जानती है कि बच्चे की परवरिश के दौरान वो किन मुश्किलात का सामना करती है। बच्चों को खिलाना, पिलाना, बीमारी में संभालना और घर के तमाम काम भी अंजाम देना, इन तमाम के बावजूद भी वो अपने बच्चे को देखकर खुश होती है। बच्चों की वजह से अक्सर उसे वक्त पर खाना नहीं मिल पाता, नींद में खलल होता है, फिर भी वो उनकी परवरिश में मगन रहती है।
तलाश व जुस्तजू, नज़्म से मुहावरे तलाश करके लिखिए। जवाब, गम खाना, जान छिड़कना, आँच आना, बलाएँ लेना, हुमा का साया। नज़्म से ज़ैल के अल्फाज की ज़िदें तलाश करके लिखिए। नफ़रत, मोहब्बत, बहादुर, नातवा, जहन्नुम, जन्नत, नज़दीक, दूर। अक्स बरक्स, नज़्म से सनत तज़ाद का शेर तलाश करके लिखिए। सनत तज़ाद यानी कि ऐसा शेर जिसमें अल्फाज के उलट अल्फाज इस्तेमाल हुए हो, जैसे कि सुबह मसा। यहाँ पर देखिए, जान छिड़कती है तू अपने लाल पर सुबह मसा, आज तू आने नहीं देती कभी इस पर ज़रा। सुबह मसा यानी सुबह शाम। यहाँ पर ये एक दूसरे अल्फाज की ज़िद है, इसे सनत तज़ाद कहा जाता है, यानी कि इसमें ज़िद अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। नज़्म से हम मानी अल्फाज की जोड़ियाँ तलाश करके लिखिए। रंज, अलम, गोद, आगोश। ज़ोर कलम। दर्ज ज़ैल शेर की मदद से माँ के अंदाज़ तरबियत पर मजमून लिखिए। परवरिश पाती है तेरी गोद में इंसानियत, तेरी ही आगोश में मिलती है उसको तरबियत। जवाब, अल्लाह ताला ने माँ के ख़दमों तले जन्नत रखी है। उसकी वजह यह है कि माँ जिस तरह से अपनी औलाद की खातिर सख्तियाँ बर्दाश्त करती है, ऐसा दूसरा कोई नहीं। माँ की तरबियत से सिर्फ एक फ़र्द की तरक्की नहीं बल्कि पूरे समाज और इंसानियत की तरक्की होती है। माँ अगर बाअखलाक हो तो उसकी आने वाली नस्लें भी बाअखलाक ही बनती हैं। माँ के आगोश में बच्चा अच्छा बुरा, नेक बद और ज़िंदगी गुजारने के तमाम तजुर्बात हासिल करता है। ये माओ की तरबियत का ही सिला है कि उसने दुनिया को इतने अजीम उलमा, हुक्मा, असातिज़ा, वली, औलिया और बुज़ुर्गान दीन के ज़रिए नस्लों की तरबियत की है। यहाँ पर इस सबक के तमाम सवाल जवाब मुकम्मल होते हैं। अगले सबक की वीडियो के लिए हमारे चैनल 4G SCHOOL को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करें, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।